नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि तेरहवां एरो इंडिया और एरो इंडिया 2021 खत्म हो चुका है। ऐसे में वहाँ हमने बहुत से नए वेपन सिस्टम देखे, जिसके अंदर ज़्यादातर ड्रोन्स या फिर हम कहें CATS Warrior Drone जो एचएएल ने सबके सामने लाए, वो हमने देखे। और अभी दोस्तों इंडिया उस कैपेबिलिटी के ऊपर काम कर रहा है जिससे वह हज़ारों किलोमीटर दूर दुश्मन के इलाके के अंदर बिना पायलट को खतरा दिए Attack कर सकता है और साथ ही 15,000 फीट की ऊंचाई पे अपने Helicopter Drone की सहायता से रसद पहुंचा सकता है। और ये Next-Generation की टेक्नोलॉजी है, इसके ऊपर एचएएल काम कर रहा है और अन्य प्राइवेट प्लेयर भी अब इसके अंदर आ गए हैं। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे CATS Warrior Drone की। ये दोस्तों एक तरह से यूएस का जो प्रोजेक्ट है स्काईबोर्ग, उसी पर आधारित है और एचएएल ने इसे शुरू किया है। और साथ ही ये एक अनमैंड एयरक्राफ्ट का प्लेटफॉर्म होगा जो कि दोस्तों मैंड जेट के साथ में काम करेगा। और इसका नाम कैट्स दिया गया है, जिसका मतलब है कंबाइंड एयर टीमिंग सिस्टम, जिसके अंदर दोस्तों एक व्हीकल होगा जो कि दोस्तों एक फाइटर जेट होगा, 700 किलोमीटर दूरी पे होगा और वहां से वह एनिमी के ऊपर स्ट्राइक करेगा अपने अनमैंड वॉरियर की सहायता से। और दोस्तों अभी के हिसाब से कहा जाए तो ये फाइटर जेट 150 किलोमीटर की दूरी से पीछे रह सकता है और डायरेक्शन दे सकता है अनमैंड व्हीकल को, और ऐसे चार अनमैंड व्हीकल को ये कंट्रोल करेगा। और ये ड्रोन माना जा रहा है Tejas और जगुआर फाइटर जेट के ऊपर इंटीग्रेट किए जाएंगे और पहला प्रोटोटाइप अगले तीन से चार सालों के अंदर आ जाएगा, जो कि रडार डिटेक्शन से भी बच पाएगा और इसके अंदर स्टेल्थ कैपेसिटीज होंगी। और अगर एचएएल के इंजीनियरिंग और आर एन डी के डायरेक्टर अरूप चटर्जी की माने तो उन्होंने कहा है कि हम एक ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जो कि एक मैंड एयरक्राफ्ट होगा जो अपनी ही बाउंड्री के अंदर रहेगा, यानी कि India के अंदर रहेगा, और अनमैंड एयरक्राफ्ट को यानी कि इन ड्रोन्स को दुश्मन की टेरिटरी में भेजेगा और Attack करेगा। और उनका कहना है कि इसकी क्षमता होगी 700 किलोमीटर तक जाने की, यानी 350 किलोमीटर जाके और 350 किलोमीटर वापस आ सकता है। तो पाकिस्तान पूरा लगभग कवर हो जाएगा। और इस अनमैंड कॉम्बैट व्हीकल के अलावा जो मेन फाइटर जेट होगा उसे आर्म ड्रोन के साथ में भी इंटीग्रेट किया जाएगा, जो कि दोस्तों कैट्स हंटर और कैट्स अल्फा कहलाएंगे। और जहां तक कैट्स अल्फा की बात है तो ये एक ग्लाइडर होगा और इसके अंदर चार, आठ, सोलह या चौबीस स्वार्म ड्रोन हो सकते हैं, और जो कि 50 से 100 किलोमीटर तक एनिमी की टेरिटरी के अंदर जाएंगे और फिर स्वार्म ड्रोन Attack करेंगे। और ये स्वार्म ड्रोन सबसे बड़ी बात है कि लाइट वेट होंगे, लो कॉस्ट होंगे और सबसे बड़ी बात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस होंगे। यही कारण है इन्हें फ्यूचर वारफेयर का हिस्सा माना जा रहा है। और दोस्तों ये स्वार्म ड्रोन तबाही ला सकते हैं दुश्मन के इलाके के अंदर, क्योंकि न तो ये रडार की पकड़ में आएंगे ना ही किसी एयर डिफेंस सिस्टम की पकड़ में आएंगे। और इसके अलावा जो अन्य प्रोजेक्ट के ऊपर एचएएल काम कर रहा है वो है दोस्तों ड्रोन हेलीकॉप्टर। ये अनमैंड वारफेयर टूल्स का हिस्सा है जो कि दोस्तों specially rotary unmanned aerial vehicle के रूप में डेवलप किया जा रहा है, जिसका नाम है are you A V दो सौ Helicopter Drone. और ये दोस्तों पंद्रह हज़ार फीट की ऊंचाई पे जा सकेगा। और इसकी इंपॉर्टेंस अभी सबसे ज़्यादा समझी जा रही है, क्योंकि जैसे कि लद्दाख रीजन के अंदर चाइना के साथ टेंशन चल रही है तो सर्विलियंस रिकनिसेंस के लिए और ट्रूप्स को बहुत सी चीज़ें देने के लिए इस तरह के ड्रोन की ज़रूरत समझी जा रही है। और इसका वेट 200 किलोग्राम होगा, ये 30 किलोग्राम का पेलोड लेके जा सकेगा और इसकी रेंज 100 किलोमीटर तक होगी। और ये माउंटेनियंस टेरिन के अंदर एक दिन के अंदर तीन से चार बार रसद पहुंचा सकेगा और किसी अगर प्रॉब्लम के समय पर ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो अपने मिशन को और भी डबल कर सकेगा, यानी सात से आठ बार भी जा सकेगा। और इसकी पहली फ्लाइट अगले साल जून मंथ के अंदर मानी जा रही है। और इसके अलावा दोस्तों अब बात आती है एंटी ड्रोन कैपेबिलिटीज़ की, तो इंडियन आर्मी ने अपनी खुद की एंटी ड्रोन कैपेबिलिटी विकसित कर ली है अभी, और इसके लिए वो किसी और मैन्युफैक्चरर के ऊपर डिपेंड नहीं करते। और इन कैपेबिलिटीज़ की अगर बात करें तो जैमर्स की बात आती है, जिसे India में ही मैन्युफैक्चर किया गया है। और ये दोस्तों न केवल डिटेक्ट करेंगे अन्य ड्रोन्स को, बल्कि उन्हें डिस्ट्रॉय भी करेंगे, जिसके अंदर क्वाडकॉप्टर फिर अन्य ड्रोन भी शामिल हो सकते हैं। और ये भी दोस्तों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस होंगे। और जो हमारा क्वाडकॉप्टर जैमिंग सिस्टम है, इसकी रेंज साढ़े तीन किलोमीटर है और इसे ऑलरेडी बहुत सी लोकेशन लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर लगा दिया गया है। तो ऐसे में दोस्तों ड्रोन क्षेत्र के अंदर या फिर फ्यूचर वारफेयर के अंदर India काफ़ी आगे जाएगा और इसके ऊपर India ने काम करना शुरू कर दिया है। धन्यवाद, जय हिंद।